हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे, अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। इंडिपेंडेंस डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। फिलहाल के तौर पे एक नोटिफिकेशन आया हुआ है कुछ दिनों पहले, पब्लिक नोटिस 9 अगस्त को निकाला गया था। इस नोटिस के दौरान जो बातचीत की गई है कि इनवाइट किया जा रहा है online application for the PhD entrance for JNU, DU, BHU as well as BBAU। ये वो यूनिवर्सिटीज़ है जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है जो PhD के लिए स्टूडेंट्स का एडमिशन लेती। याद रहे कि ये जो एग्ज़ाम है ये उन सभी स्टूडेंट्स के लिए कि जो JRF क्वालिफाइड है या नॉन क्वालिफाइड है, मतलब आपके CSIR से इसका लेना देना नहीं है। अगर आप इन यूनिवर्सिटीज़ में डायरेक्ट PhD एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपका CSIR क्वालिफाइड नहीं भी है तो आप डायरेक्ट इस एग्ज़ाम को जो है दे के इसको क्वालिफाई करके उस यूनिवर्सिटीज़ में जो है PhD का एडमिशन ले सकते हैं। इस नोटिफिकेशन में क्या है, अगर हम आगे बात करें तो इसमें चार यूनिवर्सिटीज़ को इन्होंने मेंशन किया है। DU Delhi university, JNU Jawaharlal Nehru university है, BHU Banaras Hindu university है और उसके बाद BBAU जो यूनिवर्सिटीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जो कि NTA कंडक्ट करेगा। और इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन है कि ऑनलाइन सबमिशन जो है वो 9 अगस्त से शुरू हो चुका है और 8 सितंबर तक चलेगा। सो 9 अगस्त से 8 सितंबर तक लगभग 9 PM तक आप ऑनलाइन सबमिशन कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म का। जो वेबसाइट है वो यहाँ पे लिस्टेड आउट है P H D entrance dot Samarth dot A C dot in पे। याद रहे कि लास्ट जो डेट है वो सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन फी सबमिशन का वो है आपका 8 सितंबर अप टू 11:50 PM, मतलब 8 सितंबर की रात 11:30 या लगभग 11:50 PM तक जो है वो आप सबमिशन कर दीजिए फी का। अगर आपके पेपर में कोई गड़बड़ी हो जाती है एप्लीकेशन फॉर्म में तो करेक्शन जो एप्लीकेशन फॉर्म में आप कर सकते हैं वेबसाइट्स के थ्रू, वो लगभग 9 से 11 के बीच में 2 दिन का विंडो आपको मिलेगा, उसमें आप करेक्ट कर सकते हैं। बाकी वेबसाइट को डाउन, एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना हो, डेट ऑफ एग्जामिनेशन हो, ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन 3 घंटे को मेंशन किया गया है, टाइमिंग जो है वो ये सब चीज़ें बाद में बताई जाएंगी। मतलब जो एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होगा, एग्जामिनेशन कब होगा और टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगा, ये आपको थोड़ी दिनों में जो है अनाउंस करते हुए देखा जाएगा। और लैंग्वेज ऑफ पेपर जो है इंग्लिश ओनली रखा गया है, इंग्लिश जो है मेंशन किया गया है इस जो कह सकते हैं कि यहाँ पे, और जो वेबसाइट है वो यहाँ मेंशन है। तो याद रहे कि जो भी इस पर्टिकुलरली पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड है, एलिजिबल है, वो एक वेबसाइट यहाँ पे मेंशन है P H D entrance dot Samarth dot A C dot in पे जाके क्या कर सकते हैं, खुद को इनरोल कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे लिंक पे क्लिक करता हूँ, मैं कुछ इस तरीके के वेबसाइट पे जाऊँगा और जैसे इस वेबसाइट पे पहुँचूंगा आपको कुछ पब्लिक नोटिस वगैरह देखेगा, जैसे NTA का इन्विटेशन है, उसके बाद जो कह सकते हैं कि कोरिजेंडम है वो भी यहाँ मेंशन किया गया ग्यारह अगस्त को कि क्या हो सकता है। आप इनको जो है डाउनलोड करके चेक भी कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो कोरिजेंडम जो पीएचडी एंट्रेंस के लिए उसमें रिजर्वेशन पॉलिसीज एंड चीज़ें जो हैं वो कैसे कैसे क्या कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें मेंशन है कि कोई भी निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है। लैंग्वेजेस जो है वो मोस्टली इंग्लिश को रखा गया है, ठीक है, लिंग्विस्टिक्स सब्जेक्ट को छोड़ के सब्जेक्ट्स जो है कॉमन सेक्शंस भी होंगे, फिर उसके बाद आर्ट, कल्चर, ह्यूमैनिटीज़, इन सबको भी मेंशन किया गया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यूनिवर्सिटीज़ में जो है आपको इस तो जैसा आप देख रहे थे कि यहाँ पे कई सारे इन्फॉर्मेशन को आप देख सकते हैं, यहाँ पे कोरिजेंडम देख सकते हैं, एंटी इन्विटेशंस है, एप्लीकेशंस है, साथ में आप इन्फॉर्मेशन बुलेटिन्स को जाके चेक कर सकते हैं कि इन्फॉर्मेशन बुलेटिन्स जो है वो कैसे रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई हैं। तो आप क्या विजन है, क्या मिशन है, इसमें लगभग वही सारे पेजेस है, कौन कौन से जो syllabus है, कैटेगरीज के फीस कितने हैं, लगभग जनरल के लिए बारह सौ रखी गई है, और अगर आप कोई एडिशनल टेस्ट पेपर देना चाहते हैं तो उसमें जो है एट हंड्रेड एक्स्ट्रा आपको पे करना पड़ेगा। और फिर उसके बाद बाकी डिटेल्स को कब अनाउंस किया जाएगा वो सारी चीज़ें डिटेल्स मेंशन है इस पर्टिकुलर केसेस में जा सकते। अगर मैं प्रपोज सब्जेक्ट की बात करूँ तो कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं उनमें ध्यान दीजिए। तो कुछ आपके जो हैं वो जनरल सब्जेक्ट्स हैं, उनके ऊपर स्टडी कर सकते हैं। अगर साइंस सब्जेक्ट्स के ऊपर बात करें तो साइंस में भी कई सारे लैंग्वेजेस हैं, और साइंस में biochemistry है, बायोमेडिकल रिसर्च है, बायोफिजिक्स है, बायोटेक्नोलॉजी है, बॉटनी है, ये कुछ साइंस के सब्जेक्ट्स हैं जिनमें आप देख सकते हैं। और लाइफ साइंस जो है वो अलग है, तो इन सभी में भी इंडिविजुअली अप्लाई कर सकते हैं आप, और अगर आप लाइफ साइंस में अप्लाई करना चाहते हैं तो उनमें भी अप्लाई कर सकते हैं। इनमें जो है सीट्स को भी मेंशन किया गया है। थोड़ा सा अगर मैं देखूं तो जरा ध्यान दीजिए, biochemistry में जो सीट्स है सब्जेक्ट स्पेसिफिक क्वेश्चंस हैं जो फिफ्टी फिफ्टी मेंशन किया गया। सिमिलरली जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है वो फिफ्टी है, और फिर कुछ क्वेश्चंस जो होंगे वो आपके जनरल क्वेश्चंस के तौर पे मेंशन किया गया। तो ये सारी चीज़ें आपको इसी वेबसाइट पे मिलेंगी। syllabus आपको जो है यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। अभी syllabus में कुछ इन्होंने अपडेट किया नहीं है। यूनिवर्सिटीज़ कौन कौन सी हैं वो आपने अभी देखी कि जैसे आपके बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी BBAU है, बनारस हिंदू है, JNU है एंड DU है। ये चार यूनिवर्सिटीज़ जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कोर्सेज कई सारे अलग अलग कोर्सेज हैं, आप उनको प्रेफर कर सकते हैं, अप्लीकेशन देख सकते हैं, और अगर कोई दिक्कत होती है तो कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ डिटेल्स दिए गए हैं और साथ में कुछ कॉन्टैक्ट नंबर भी दिए गए, ठीक है। और यहाँ पे साइन इन या रजिस्टर करके जो है फर्दर आप जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एक नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा कि आप इन यूनिवर्सिटी एग्जाम्स का जो syllabus है और उनको देखते हुए कि कैसे आपको प्रिपरेशन करना चाहिए, तो आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, उसके लिए मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। तब तक के लिए bye bye and once again happy Independence Day. जय हिंद।